हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में SSC MTS exam 2023 के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर फोर देखेंगे। कुल दोस्तों 25 जीके जीएस क्वेश्चंस देखेंगे और साथ ही दोस्तों एक्स्ट्रा फैक्ट भी देखेंगे। तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर आप लोगों को रेगुलर एसएससी के सभी एग्जाम के लिए जीके जीएस का प्रैक्टिस सेट कराया जाता है। अगर आप लोग डेली प्रैक्टिस सेट मारने के लिए चाहते हैं तो इस चैनल से जरूर जुड़ जाइए और डेली प्रैक्टिस सेट मारिए, जिससे दोस्तों आप लोगों को काफ़ी फायदा होगा। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला प्रश्न है, छत पर वर्षा जल संचयन शुरू करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है? तो दोस्तों छत पर वर्षा जल संचयन शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य जो है तमिलनाडु है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि पोंगल, जलीकट्टू, आदि पेरक, थिपुसुम त्यौहार, ये सभी दोस्तों तमिलनाडु राज्य से संबंधित है। भारतनाट्यम लोक नृत्य तमिलनाडु राज्य से है। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? तो दोस्तों शुंग वंश के बाद जो है कण्व वंश भारत पर राज किया। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि शुंग वंश का संस्थापक कौन था। तो दोस्तों शुंग वंश का संस्थापक जो है पुष्यमित्र शुंग था और शुंग वंश की राजधानी पाटलिपुत्र है। ठीक है, कण्व वंश का संस्थापक वासुदेव था और राजधानी पाटलिपुत्र है। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस जो है 15 मार्च को मनाया जाता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि 8 मार्च को क्या मनाया जाता है। तो 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। 22 मार्च को विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है। 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, कानून विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? तो दोस्तों कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को जो है कौन परामर्श देता है? महाधिवक्ता देता है, यानी एडवोकेट जनरल देता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि भारत का महान्यायवादी किस अनुच्छेद से संबंधित है। तो अनुच्छेद छिहत्तर से संबंधित है। वर्तमान में महान्यायवादी जो है आर वेंकट रमनी है। राज्य के महाधिवक्ता अनुच्छेद एक सौ पैंसठ से संबंधित है। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाता है? तो दोस्तों भारत के किस राज्य में जो है सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाता है? तो बिहार राज्य में। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो अरुणाचल प्रदेश है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन है, राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ क्या है? तो दोस्तों राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ होता है प्रश्नकाल के तत्काल बाद का समय, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि शून्यकाल का शुरुआत जो है कब किया गया था, तो उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में किया गया था, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, इमली में मौजूद अम्ल का क्या नाम है? तो दोस्तों इमली में मौजूद अम्ल का नाम टर्टरिक अम्ल है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि दही यानी खट्टा दूध में लैक्टिक अम्ल लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है। नींबू या संतरा में साइट्रिक अम्ल पाया जाता है, टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है, सिरका या अचार में एसिटिक अम्ल पाया जाता है, चींटी या बिच्छू का डंक में मेथेनोइक अम्ल पाया जाता है और सेब में मौलिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? तो दोस्तों किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? तो विटामिन बी बारह में कोबाल्ट होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या होता है? तो विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमिन होता है और विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, ठीक है। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम राइबोफ्लोविन होता है और इससे रोग कौन सा होता है? तो त्वचा का फटना होता है, ठीक है। विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम पायरिडॉक्सिन होता है और विटामिन सिक्स विटामिन बी सिक्स की कमी से कौन सा रोग होता है? तो एनीमिया एनीमिया और त्वचा रोग होता है, ठीक है। विटामिन बी बारह के रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन होता है और इससे होने वाला रोग होता है एनीमिया रोग होता है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, हमारे भोजन में आयोडीन युक्त नमक होना क्यों महत्वपूर्ण है? तो दोस्तों हमारे भोजन में आयोडीन युक्त नमक होना क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि दोस्तों यह थायराइड ग्रंथि के सुचारू संचा संचालन में मदद करता है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि भोजन में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो घेंघा रोग होता है। साधारण नमक का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो N S C L N S C L होता है, यानी सोडियम क्लोराइड होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? तो दोस्तों अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता जो है स्वामी सहजानंद ने की थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना जो है उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में लखनऊ में की गई थी, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? तो दोस्तों प्रेस की स्वतंत्रता से कौन सा संबंधित है? तो अनुच्छेद 19 के ए से संबंधित है, ठीक है। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं अनुच्छेद 20। अनुच्छेद 20 जो है अपराधों के लिए दोषी सिद्ध दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण से संबंधित है। अनुच्छेद 21 जो है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण से संबंधित है। अनुच्छेद 21 ए दोस्तों बालकों कि छः से चौदह वर्ष की शिक्षा का अधिकार से संबंधित है। अनुच्छेद बाईस कुछ दशाओं में गिरफ्तार और निरोध से संरक्षण संरक्षण से संबंधित है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन मटकी किस राज्य की लोक नृत्य है? तो दोस्तों मटकी जो है मध्य प्रदेश की लोक नृत्य है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि गरबा डांडिया टिपानी किस राज्य का लोक नृत्य है? तो गुजरात की है, ठीक है। काठी जात्रा गंभीरा पश्चिम बंगाल का लोक नृत्य है। कथकली मोहिनी अट्टम केरल का लोक नृत्य है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है उन्नीस सौ पैंसठ के भारत पाक युद्ध के दौरान भारत के नेतृत्व करने वाले प्रधानमंत्री कौन थे? तो दोस्तों उन्नीस सौ पैंसठ के भारत पाक युद्ध के दौरान भारत का नेतृत्व करने वाले प्रधानमंत्री जो है लाल बहादुर शास्त्री थे, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि ताशकंद समझौता भारत और पाकिस्तान के बीच कब हुआ था? तो 10 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी को हुआ था, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है दल बदल विरोध कानून, दल दल बदल विरोधी कानून से संविधान का कौन सा संशोधन संबंधित है? तो दोस्तों दल बदल विरोधी कानून से संविधान का जो है बानवा संविधान संशोधन से संबंधित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बी सी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि बानवा संशोधन संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी द्वारा दसवीं अनुसूची संविधान में जोड़ी गई है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2022 के तहत किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है? तो दोस्तों अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2022 के तहत जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया है अर्पणा अपर्णा बालमुरली को दिया गया। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म किसको दिया गया है? तो सुर्राई पोटू को दिया गया जो तमिल फिल्म है, ठीक है। सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म तुलसीदास जूनियर को दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता की बात करें तो अजय देवगन को दिया गया तानाजी फिल्म के लिए, और सूर्या को दिया गया है सुर्राई पोटू के लिए दिया गया, ठीक है। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक की बात करें तो, तो के आर सच्चिदानंद को दिया गया, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है F I H pro league 2022-23 के लिए भारतीय हॉकी टीम का कप्तान किसे बनाया गया है? तो दोस्तों F I H pro league 2022-23 के लिए भारतीय हॉकी टीम के कप्तान हरमन हरमनप्रीत सिंह को बनाया गया, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि भारतीय हॉकी टीम ने राउरकेला के बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम में एफ I H पुरुष हॉकी प्रो लीग 2022-23 में विश्व चैंपियंस जर्मनी को हराकर जीत लिया, ठीक है। तो इसका दोस्तों जर्मनी को हराया तो हारने वाला टीम जो जनवरी जन, जर्मनी है और जीतने वाला भारत भारत देश है, ठीक है। आगे देखते हैं।
क्वेश्चन है, किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में वर्ष 2022 की सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का खिताब जीता है? तो किस टीम ने जीता है? मुंबई जीता है, ठीक है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, पीएम किसान सम्मान निधि योजना कब शुरुआत की गई है? तो दोस्तों पीएम किसान सम्मान निधि योजना जो है कब शुरुआत की गई है? 24 फरवरी 2019 को शुरुआत की गई है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं इसका उद्देश्य क्या है। तो इसका उद्देश्य है देश के सभी किसानों को छः हज़ार रुपये प्रत्यक्ष आय सहायता देना है, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन है, बाईसवां फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो दोस्तों बाईसवां फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन जो है कतर में किया गया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों बाईसवां फीफा वर्ल्ड कप 2022 का शुभंकर क्या था? तो लाइव था, आदर्श वाक नो is all था। विजेता टीम कौन रहा था? तो अर्जेंटीना और उप विजेता फ्रांस रहा था। Golden ball award Lionel Messi को दिया गया है, सॉरी मेसी को दिया गया है, और गोल्डन बूट अवार्ड जो है केलियन एम्बापे को दिया गया है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला आदिवासी राष्ट्रपति कौन बनी है? तो दोस्तों भारत की प्रथम महिला आदिवासी राष्ट्रपति जो है द्रौपदी मुर्मू बनी है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि द्रौपदी मुर्मू भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति है और यह राष्ट्रपति बनने से पहले झारखंड का राज्यपाल थे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा सभी फैक्ट को। आगे देखते हैं। क्वेश्चन है, अबू धाबी किस देश की राजधानी है? तो दोस्तों अबू धाबी जो है संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं संयुक्त अरब अमीरात की मुद्रा क्या है? तो दोस्तों मुद्रा दिरहम है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के द्विसदनीय प्रणाली किस देश से ली गई है? तो दोस्तों भारतीय संविधान के द्विसदनीय प्रणाली जो है ब्रिटेन देश के संविधान से ली गई है, ठीक है। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं एकल नागरिकता, न्यायालय के विशेष अधिकार, विधि निर्माण प्रक्रिया, ये सभी दोस्तों ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। प्रस्तावना की भाषा समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। मौलिक अधिकार प्रस्तावना प्रस्तावना वित्तीय आपात अमेरिका के संविधान से लिया गया है। नीति निर्देशक सिद्धांत आयरलैंड के संविधान से लिया गया है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, जैन धर्म के प्रवर्तक ऋषभ देव का उल्लेख कहाँ मिलता है? तो दोस्तों जैन धर्म के प्रवर्तक ऋषभ देव का उल्लेख जो है ऋग्वेद में मिलता है, ठीक है। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं ऋग्वेद जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर थे, ठीक है। ऋषभ देव का प्रतीक जो है साढ़ है, ठीक है। जैन धर्म चौ जैन धर्म के चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थकर महावीर स्वामी थे और जैन धर्म के प्रतीक सिंह थे, ठीक है। तो सभी पॉइंट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, कैडमियम प्रदूषण का संबंध किस बीमारी से है? तो दोस्तों कैडमियम प्रदूषण का संबंध जो है किस बीमारी से? तो इटाई इटाई बीमारी से है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं पारा विषाक्तता से मिनी माता रोग होता है और खून की कमी से रक्त अल्पा रोग होता है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन भारत का सबसे ऊंचा बांध है? तो दोस्तों कौन सा जो है भारत का सबसे ऊंचा बांध है? तो टिहरी बांध है जो उत्तराखंड राज्य में है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? तो दोस्तों कौन सी नदी जो है अरब सागर में गिरती है? तो नर्मदा नदी जो है अरब सागर में गिरती है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ से होती है? तो उद्गम जो दोस्तों मैकाले पर्वत की अमरकंटक चोटी से होती है, ठीक है। अरब सागर में गिरने वाली यह प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। सरदार सरोवर परियोजना जो है नर्मदा नदी पर बनाई गई है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। जय हिंद।